हेलो दोस्तों, आप सबों को Info tech Amin चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा प्लॉट का एरिया गज में कैसे मापते हैं। दिल्ली के कुछ इलाकों में जो लैंड है वो गज में निकाल के उनको बोला जाता है, इतना वर्ग गज है, ऐसे है। तो कभी भी मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कभी भी आप ज़मीन खरीदें तो उसे आप खुद मापना सीखें। एक बार माप लें, नहीं तो उसमें बहुत बड़ी मिस्टेक होती है, क्योंकि उसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा होता है। यदि एक दो गज का भी अंतर हो जाता है तो वो हज़ारों लाखों का उसमें डिफरेंस हो जाता है। इसलिए जब भी है इससे डिटेल जो है इसको आप जान कर रखें। आज उसी के बारे में पूरा मैं बताऊंगा। गज गज क्या होता है तो आपको मैं पहले बताता हूँ। एक गज में तीन फीट होते हैं, या तो इसको दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं तीन फीट बराबर एक गज। क्लियर है? यदि कोई प्लॉट है हमारे पास, अभी इसमें आयताकार ही प्लॉट लिए हैं। यदि कोई प्लॉट है जिसकी लंबाई मान लिया जाए साठ साठ फीट नौ इंच है, कितनी है? साठ फीट नौ इंच। इधर भी लंबाई आपको साठ फीट नौ इंच होगा यदि आयताकार है तो। इसकी चौड़ाई हम लोग मान लिया जाए पचास फीट छः इंच, पचास फीट छः इंच। गज में ही निकालना है तो हमको माप किस में लेना पड़ेगा? फीट में लेना पड़ेगा। इसको हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं। साठ फीट नौ इंच को हम लोग क्या लिख सकते हैं? साठ फीट का एक कॉमा है ऊपर में नौ इंच। अब इसको हम लोग डेसिमल में करेंगे तो ये आपको होगा साठ दशमलव सेवन फाइव फीट। ठीक है, क्यों होता है उसको मैं पहले के वीडियो में आपको मैं बता चुका हूँ। इसको मैं भी हम डेसिमल में करेंगे पचास दशमलव फाइव फीट। ओके, ऐसे मैं आपको एक बता ही देता हूँ, जैसे पचास पॉइंट फाइव क्यों लिखे, पचास फीट छः इंच है, ठीक है, पचास फीट तो क्लियर है। अब छः इंच को हम पॉइंट फाइव कैसे लिखेंगे, तो क्योंकि हम बारह इंच बराबर एक फीट होता है, ये तो पता है, नहीं पता है तो इसे आप नोट कर लें। ये जितना भी है ना इसे आप नोट कर लें। बारह इंच बराबर एक फीट, तीन फीट में एक गज। आज का यही दो फार्मूला है। तो वो बारह इंच में एक फीट, तो छः इंच में कितना होगा, छः बटा बारह कर देंगे, छः को बारह से भाग देंगे तो सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, यानी कि ये कितना हो जाएगा हमको, एक को दो से भाग देंगे तो पॉइंट फाइव, यानी कि फिफ्टी पॉइंट फाइव, ठीक है। वही चीज़ मैं यहाँ पे लिखा हूँ। चलिए अब इसका हम एरिया निकालते हैं। एरिया निकालने का क्या फार्मूला होता है इस प्लॉट का, क्योंकि ये आयताकार है तो आयताकार का फार्मूला क्या होता है, एल इंटू बी, यानी लंबाई गुना चौड़ाई। लंबाई का स्थान पे हम लोग डेसिमल वाला इसमें रखेंगे, नहीं कि आप ए वाला रख दो साठ दशमलव जीरो नाइन, तो इसमें हम लोग साठ दशमलव सात पाँच रखेंगे गुना चौड़ाई लिए हैं fifty point five point five, इस दोनों को आपस में गुना कर देंगे। वीडियो को आप पूरा देखें तभी समझ में आएगा। वीडियो अच्छी लगे लाइक ज़रूर करें, कोई भी कमेंट हो आप हिचकिचाएं नहीं, आराम से उसमें कमेंट बॉक्स में लिखें। ये हो गया आपको तीन हज़ार sixty seven point eight seven five, इसको बोलते हैं स्क्वायर फीट, ठीक है। इसको हम लोग हिंदी में क्या बोलते हैं, वर्ग फीट। मैं कोशिश करता हूँ गांव देहात के भी लड़के हैं जो हिंदी भी समझ लें, इंग्लिश भी समझ लें, ठीक है। ये हमको वर्ग फीट में आ गया। अब एक गज में तीन फीट होते हैं। अब एक स्क्वायर गज बराबर कितना फीट होगा? नौ फीट होता है। ये भी नोट कर लें, यानी इसको हिंदी में क्या लिखेंगे? एक वर्ग गज बराबर नौ फीट। ये सबको क्या है, हमें स्टार कर देता हूँ जो नोट करने वाली जो फार्मूला है। अब इसका गज में हम लोग निकालेंगे कैसे? जितना भी वर्ग फीट का आया है तीन हज़ार sixty seven point eight seven five, इतना स्क्वायर फीट है ना, इसको आप भाग दे दें इससे नौ, क्योंकि एक वर्ग गज में नौ फीट होते हैं। अब जो भी है वो वर्ग गज में आ जाएगा आपको, स्क्वायर गज या यार्ड। हम लोग इसको भाग दिए, ये आ गया आपको तीन सौ चालीस दशमलव आठ सात पाँच वर्ग गज। समझ में आ गया। सबसे पहले उस प्लॉट का हम लोग लंबाई नापेंगे, फिर चौड़ाई नापेंगे। लंबाई चौड़ाई को नाप के हम लोग जो एरिया निकालने के लिए लंबाई गुने चौड़ाई कर देंगे तो ये पूरा प्लॉट का एरिया निकल जाएगा और जितना भी आए स्क्वायर फीट वो कहलाएगा और उसको नौ से भाग दे देंगे तो स्क्वायर गज हो जाएगा, square yard हो जाएगा। ठीक है, आशा करते हैं वीडियो आपको पूरा समझ में आया होगा। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।